हलो बच्चों एक प्राब्लम आई मेरे सामने कि बॉंड और निकालने में बड़ी समस्या हो रही है तुम लगों को तो मैंने सोचा कि उन्हें एक वीडियो बना दे जिससे तुम्हें बॉंड और निकालना चुटकी में निकाल दो चुटकी बजाओ बॉंड और निकल आएगा कुछ नहीं करना है सिंपल सा एक कॉंसेप्ट बताऊंगा और आज के बाद बॉंड और निकालने में तुम्हें कोई परिसानी नहीं जाएगी कोई भी डियाटॉमिक मॉलीक्यूल ठीक है भई पस थोड़ा सा पेसेंस रखना और इसली समझ में आजाएगा क्या समझ में आजाएगा पहली चीज़ तो जो बॉंड और है न अच्छा डेफिनीशन बगएर हमें नहीं बताने वाला हूं सीधे कॉंसेप्ट बताऊंगा ट्रिक है ये बॉंड और इस डारेक्ली प्रपोज़नल टू बॉंड स्रेंथ एंड इन्वर्सली प्रपोज़नल टू बॉंड लेंथ एंड डारेक्ली प्रपोज़नल टू बॉंड एंगिल तो ये कुछ छोटी सी बात है इसको आप दिमाग में रखना ये भी काम आएगा तो बॉंड ओर्डर कैसे निकालते हैं ये समस्या है एक चीज़ याद कर लो ज़ादा मैं नहीं बताऊंगा फोर्टीन एलेक्ट्रॉन इस्पिसी अगर है तुमारे पास तो उसका जो बॉंड ओर्डर है वो होता है थ्री अब बस यही बेस बन जाएगा हमारा बाकी काम बहुत आसान है अब चाओदा से फोर्टीन से नीचे आओ जैसे की 15 15 एलेक्ट्रोन इस पिसी थे इन बेदिव इस वैल्यू बई 0.5 तो इद वी 2.5 16 एलेक्ट्रोन देन 16 एलेक्ट्रोन देन वात हैं अगें 0.5 ए बेदिव से थे लेक्ट्रोन देन 2 17 electron then 1.5 reduce 0.5 every time 18 electron then 1 19 electron then 0.5 बन गया काम बस ये वाला पकड़ लो बीच वाला पकड़ लो बाकी सब आसाने अब 14 से उपर जाओ 14 से उपर हो जैसे कि 13 electron 13 electron फिर 0.5 कम करो so 2.5 12 electron then again 2 फिर 0.5 कम 11 electron फिर 0.5 कम 1.5 10 electron फिर 0.5 कम 1 9 electron then फिर 0.5 कम so 0.5 हो गया ट्रिक तैयार अब कुछ नहीं करना है अब इस बात को अगर आप ध्यान रखोगे तो bond order निकालने में कभी कोई गल्ती नहीं करोगे पांच मिनट में वीडियो खतम कर दूँगा और बहुत ही आसानी से आप निकाल लेंगे पहली चिक जैसे कोई single bond species है like A single bond B जैसे की hydrogen तो यहाँ पर bond order क्या हो जाएगा एक ही bond है तो bond order हो जाएगा 1 A to B double bond है जैसे की oxygen तो bond order क्या हो जाएगा 2 triple bond है अगर जैसे की nitrogen तो bond order क्या हो जाएगा 3 bond है तो bond order तो यह एक general concept हो गया इसको दिमाग में रखना एक exception है आपे उसको भी याद कर लेना बाकि कुछ नहीं करना है क्या exception है exception है बच्चो CO plus कितने electron है यहाँ पे अगर count करोगे तो 6 electron carbon के 8 electron oxygen के तो 6 plus 8 14 और plus 1 charge दें 13 electron तो according to the concept 13 electron पे 2.5 bond order आ रहा है लेकिन यह गलत होता है actual bond order है यहाँ पे bond order है 3.5 इसको ध्यान रखना यह exception है एक ही exception है के बाकि कहानी easy है अब आप कर सकते हो बाकि कुछ चेकर लेते हैं example फटाख से आप बता दो पहला NO how many electrons are there 8 oxygen 8, 7, 15 then 15 electron bond order 2.5 CO 8 plus 6 14 electron how many electron 14 electron 14 electron then bond order 3 N2 how many electron again 14 electron then bond order again 3 okay O2 plus 8 to the 16 plus 1 charge then 15 electron then bond order 2.5 O2 minus 16 plus 1 17 electron then bond order 1.5 O2 minus minus 2 how many electron 18 electron bond order 1 simple सा method है आपको समझा गया होगा आप कर पाएंगे इस से ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है फटाख से याद कर ले क्या याद कर ले केवल ये वाला 14 electron 14 से उपर जाने पर 0.5 0.5 घटाते जाओ नीचे आने पर भी 0.5 0.5 घटाते जाओ और तुमारा bond order diatomic molecules का तयार हो गया इस से ज़्यादा आसान कुछ नहीं हो सकता है diatomic molecules के लिए और मुझे नहीं लगता है कि कोई problem आएगी तुमें आज के बाद इस topic में तुम आसानी से bond order निकाल लोगे so it's a super trick it's a super trick so इस तरह के tricky video देखने के लिए लगतार बने रहे है हमारे channel पर subscribe करें channel को और like करें video को और share करें ज़्यादा से ज़्यादा thank you this side you know you're well known govind sir for chemistry so please like the video and share the video as possible